बच्चेदानी की सफाई क्यों ज़रूरी है? अगर आपकी ओवरी सही है, ओवरी अच्छे से एग रिलीज़ कर रही है, आपका एग रिलीज़ हो जाता है, आप फिजिकल रिलेशन में जाती हैं, रिलेशन मेंटेन करती हैं और स्पर्म जो है वो आपके uterus से होते हुए फैलोपियन ट्यूब तक पहुंच जाता है और आपका एग और स्पर्म मिल जाते हैं और फर्टिलाइजेशन हो जाता है, यानी कि आप प्रेग्नेंट हो जाती हैं वहाँ पे। उसके बाद जब वो एम्ब्रो आपके uterus में आता है, यूट्राइन लाइनिंग से उसको चिपकना होता है, उस जगह पे जब आपकी बच्चेदानी सही नहीं है, क्लीन नहीं है, बहुत ज़्यादा टॉक्सिन हैं, तो ऐसी कंडीशन में वहाँ पे आपका इम्प्लांटेशन फेल हो जाता है और आपकी प्रेगनेंसी फेल हो जाती है।
होता है। उसमें
तो इसलिए बच्चेदानी को क्लीन रखना, उसको साफ़ रखना, उसको डिटॉक्स करते रहना बहुत ज़रूरी होता है एक हेल्दी प्रेगनेंसी के लिए, ताकि आप नौ महीने तक उस बेबी को वहाँ पे होल्ड कर सकें। क्योंकि बच्चा जो होता है पूरे नौ महीने तक आपके uterus में ही रहता है, आपके बच्चेदानी में ही रहता है। लेकिन जब बच्चेदानी सही नहीं होगी तो वो नौ महीने तक होल्ड नहीं कर पाएगी बच्चे को, और ऐसे में कई बार मिसकैरेज हो जाता है। ऐसे में कई बार ऐसा होता है कि आपका फर्टिलाइजेशन तो होता है लेकिन इम्प्लांटेशन नहीं होता, आपको पता भी नहीं चल पाता, आप प्रेग्नेंट होके उसके बाद आपका पीरियड आ जाता है। आप हर महीने वेट करती हैं, आपको कुछ सिम्टम्स भी लगते हैं लेकिन पीरियड आ जाता है। तो इस ऐसा इसीलिए होता है कि आपके बच्चेदानी सही नहीं है, वो अंदर से साफ़ नहीं है और डिटॉक्स नहीं है, वो कमज़ोर है। तो उसके लिए आज मैं बहुत ही अच्छा घरेलू नुस्खा आपको बताने वाली हूँ, जिसको यूज़ करके आप अपने बच्चेदानी को एकदम हेल्दी बना सकती हैं। उसमें लेना है आपको पीपल की पत्तियाँ। पीपल बहुत ही अच्छा होता है, बहुत अच्छा पेड़ है। पीपल की अनगिनत फ़ायदे हैं, ये आप सभी को पता भी होंगे। और पीपल में ऑक्सीजन, पीपल एक ऐसा पेड़ है जो 24 घंटे ऑक्सीजन देता है, बहुत ही अच्छी मात्रा में ऑक्सीजन देता है, तो इसलिए भी और अच्छा हो जाता है। तो अगर आप पीपल की पत्तियों का सेवन जिस तरह से मैं बताऊंगी उस तरह से आप करेंगी तो आपकी बच्चेदानी की जो मसल्स है वो बहुत जल्दी strong हो जाएंगी। जो कमज़ोर हो गई हैं, जो उसमें टॉक्सिन्स बहुत ज़्यादा हो गए हैं, तो वो सब डिटॉक्स हो जाएंगे और आपकी बच्चेदानी में ऑक्सीजन भी बहुत अच्छी मात्रा में पहुंचेगी। और आपको पता होगा कि ऑक्सीजन अगर सही से काम कर रही, सही से पहुंच रही है, तो इसका मतलब है कि ब्लड सर्कुलेशन बहुत अच्छा हो रहा है। तो अब बात करते हैं कि इसको आपको लेना कैसे है, इसको कैसे बनाना है। तो पीपल की आपको चार से पाँच पत्तियाँ ले लेनी है। उसके बाद उसको अच्छे से धो लेना है। धोने के बाद उसको छोटे-छोटे पीसेस में तोड़ लेना है और उसको फिर एक गिलास पानी आपको पैन में डालना है, एक गिलास पानी लेना है और उसमें इन पत्तियों को डाल देना है और उसके बाद इसको बॉईल करना है और इस पानी को जब ये आधा हो जाए तो आप गैस ऑफ कर दीजिए। फिर इस पानी को आपको पीना है। इस पानी को पीना कब है, कैसे पीना है, तो इस पानी को आप दिन में किसी भी टाइम पी सकती हैं। बस आपको ये ध्यान रखना है कि खाना खाने के या तो एक घंटा पहले पिएं या तो एक घंटा बाद पिएं। खाना खाने के तुरंत बाद या तुरंत पहले इसको ना पिएं, एक घंटा पहले या एक घंटा बाद में ही पिएं। अब इसको पीना कब स्टार्ट करना है, तो जब आपका पीरियड ख़त्म हो जाए उसके ही दूसरे दिन से ही आपको इसको स्टार्ट कर देना है और पीरियड ख़त्म होने के दूसरे दिन से स्टार्ट करना है और लगभग पंद्रह दिन तक आपको लेना है, फिर इसको बंद कर देना है। तो ऐसा करने से पंद्रह दिन में आपकी बच्चेदानी बहुत अच्छे से डिटॉक्स हो जाएगी, बहुत क्लीन हो जाएगी, सारी गंदगी निकल जाएगी और जब गंदगी नहीं रहेगी, जब एकदम साफ़ हो जाएगी आपकी बच्चेदानी, तो वो एक प्रेगनेंसी के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएगी और काफ़ी मजबूत हो जाएगी। उसकी मसल्स बहुत strong हो जाएंगी, जिससे वो बच्चे को आसानी से होल्ड कर सके और पूरे नौ महीने तक बच्चा उसमें आसानी से रुक सके। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें।